हलो डियर स्टुडेंट्स मैं हूँ राजे स्वार और आज हम देखने वाले एक बहुत ही इंपोडेंट टॉपिक दाड़ी जेसम कॉल राउटिंग डियर स्टुडेंट्स जेसम कॉल राउटिंग के अंदर बेजिकली दो पार्ट साते हैं जरुदी एक होता है उन्दर यहाँ देख पार होंगे स्क्रीन पे इंदर जो कॉल जो स्टार्ट होता है वो मूबाइल स्टेसन से होता है end कहीं पे भी हो सकता है एदर है telephone मतलब outside GSM network या तो कोई mobile station के साथ ही वो call end हो सकता है दिश्रा होता है students mobile terminated call तो mobile terminated call में क्या होता है जो call जो end होता है देखिए आप यहाँ से telephone network से call किया गया है जो call end होता है वो एक mobile station के साथ होता है तो इसलिए इसे कहते है mobile terminated call तो आप समझ गयोंगे mobile originated call and mobile terminated call क्या होता है हम दोनों ही देखने वाले हैं लेकिन पहले हम देखते है mobile originated call कि कैसे mobile originated call flow work करता है यह आपका कोई भी जो college का syllabus होता है university का syllabus होता है and knowledge point of view से भी बहुत ही ज्यादा important है ओके so let's see how it works तो dear students यहाँ पर आप देख पा रहे है कि step number one जो है यह mobile station to BTS के बास आ रहा है then BTS to BAC and BAC to MSC तो यहाँ पर जो call flow का पहला step है वो कुछ signaling resources के लिए request कर रहा है then यहाँ पर हम ऐसा माल लेते है हमारे case में कि हम लोग अभी कहीं बाहार है मतलब हम हमारे home MSC में नहीं है हम कहीं बाहार है माल लोग कि आप का जो home MSC है वो सूरत है आप home MSC सूरत है लेकिन आप अभी कहीं घूमने गये हो for example let's say simla तो आप अभी currently कहाँ पर हो simla में हो तो यहां पर step number one जैसे मैंने आपको बताया कि आप क्या कर रहे हो कुछ resources के लिए request कर रहे हो क्योंकि आपको call setup करना है second step क्योंकि आप अभी simla में हो तो आपके जो nearest आपका mobile solution होता है nearest MSC आनि आपका जो visiting location वाला registry होगा VLR आप अभी क्योंकि आप home MSC में नहीं हो foreign MSC में हो तो आपके VLR से पहले contact होता है और आपकी authentication फिर आपकी जो आपका call list है आप list check होता है वहाँ पर मतलब black list में है कि white list में है gray list में है then फिर services आपके पास जो आप request कर रहे हो वो allowed है या नहीं आप उसके लिए bill payment वगरा किये होके नहीं यह सब एक बार यहाँ पर check होने के बाद finally देखिए आप third number step देख पारे होगे MSC से जा रहा है किसके और BTS की means इसको जो आपने request किया था resources necessary requests को इसको grant कर दिया चाहे तो यह तीन step यहाँ पर आप देख रहे हों कि मैंने आपको यहाँ पर shortly बता लेकिन students इसको हमें in-depth समझना जरूरी है देखिए यहाँ पर steps यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमको बहुत easy लगेगा लेकिन मैं आपको depth में बताने वाला हूँ पहला step जैसे लिखा है mobile station sends request of dial number to BTS, BSC and MSC तो यहाँ पर यह देखें dial number का जो और यह request भेज रहा है BSC, BTS, BSC and MSC तक तो यहाँ पर resources, necessary resources के लिए signaling resource के लिए यह request होता है, then मैंने जैसे बताया था कि MSC यहाँ पर VLR को MSC कहाँ चेक करेगा, VLR क्योंकि आप अब बहार हो, आपके visiting location registry में आपका चेकर जाएगा क्योंकि आप अभी foreign MSC में हो और क्या चाहिए था कि MSC is allowed, the requested services or not, आपके mobile station को जो requested services है वो allowed है या नहीं है अगर सब को सही है, then third step में जैसे बताया गया था कि MSC क्या करता है, BSC and BTS इसको order देता है कि भाई, इसको जो भी चाहिए जो necessary channels or resources उसको दे दिया जाए और connection establish किया जाए students, ये तीन step आपको कितना easy लग रहा है, लेकिन थोड़ा इसे हमें क्या depth में समधना पड़ेगा यहाँ पर जिस उचो में आपके लिए बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर diagram के form में आपको मैं बताने वाला हूँ कि ये तीन step कैसा होता है, as an intelligent student as an engineer आपको ये समझना होगा कि internally ये तीन stage कैसे हो रहा है तो यहाँ पर इसलिए बहुत important बन जाता है ये diagram को समझना है, तो students यहाँ पर mobile station 1 है जहां से हम call stabilize करना चाहते है and this is you know बेट रांजीबर सिस्टेम जो टावर है आपका यहाँ पर बेस्टेशन कंट्रोलर, mobile switching center यह आपका mobile switching center के साथ आपको पता है कोई डेटाबेजिस होते हैं, तो यह सारे डेटाबेजिस है, home location registry, location registry, equipment, identity register, authentication center और जहां पर हम call को stabilize करना चाहते है, suppose यहां पर हमारे case पर हमने एक telephone लिया हुआ है, तो यह सारे database MSC के साथ रहते है, HLR, VLR, EIR, AUC, and जैसे कि मैंने आपको बता है, कि यहां पर हमने जो call stabilize कर रहे हैं, हम कहां पर है, similar में है, यानि कोई foreign MSC में है, rather than home MSC, हमने हमारा यहां पर home MSC सूरत को consider किया है, as you all know, right, तो यहां पर होगा क्या जायतर जो भी dealing होगा, यह HLR के साथ नहीं होगा, VLR के साथ होगा, अगर हम हमारा जो mobile station, अगर home MSC में होता है, तो जितना भी dealing होता, हो HLR के साथ होता, तो maximum dealing हम यहां पर VLR के साथ करने वाल है, जो मैं आपको पहले से बता दिया, तो यहां पर students चलिए, समझते हैं कैसा यह operation हो रहा है, बहुत important operation है, बस कुछ 3-4-5 मिनिट में आपको आगे यह पता चल जाएंगे, यह दिख complex रहा होगा, लेकिन इतना है नहीं, तो चलिए समझते हैं, तो students पहले तो आपको पता होगा, जब आपका mobile session call भी नहीं भी करता है, then only यह सब कुछ broadcasting channels, जैसे यहां पर आप देख रहें, VCCH, FCCH and SCHA, SCH यह आते रहते हैं mobile session, में जो operation आपका यहां से start होता है, आप जब call stabilize करना चाहते हों, वह होता है, आपको सबसे पहले क्या चाहिए, SDCCH चाहिए, मतलब standalone dedicated control channel, तो आपके लिए उसको आपको request करना पड़ेगा, and आप request किससे करोगे, तो यहां से हम start कर रहें, आप आप बीटीएस के थूँ होके, आप खाहां तक जाओगे बीएससी से आप मांगोगे, बीएससी बेस्टेसन कंट्रोलर आपको क्या देगा, अगर होगा उसके पास available SDCCH, तो यहां पर हमको यह access grant कर देता है, क्या देता है हमें यहां पर मिल जाता है SDCCH, तो आपको साथ में क्या करना पड़ेगा, कि आगे next step में mobile session को कहता है कि आपका IMSI या तो TMSI भेज़ो, तो यहां पर IMSI कब आएगा, जब आप Home MSC में ही हो तब आएगा लेकिन हम तो अभी foreign MSC का यूज़ कर रहे, तो यहां पर आपको TMSI भेजना पड़ेगा, that is the full form is temporary mobile subscriber identity, temporary mobile subscriber identity जब भी आप foreign MSC में होते हो तब यूज़ होता है for security purpose, आपकी confidentiality के लिए security के लिए हम यह हम ऐसा यूज़ करते हैं TMSI rather than IMSI, तो यहां पर जो भी operation होगा TMSI के साथ, temporary mobile subscriber identity, तो आप तो यह मैंने जैसे कहा कि यह reply भेजता है, साथ साथ मंगवा आता है कि भाई आपका TMSI भेज़ो, तो यह क्या करेगा students देखिए, यहां पर mobile session क्या कर रहा है, यह भेज रहा है, देखो मैंने क्या लिखा यहां पर TMSI भेज रहा है, TMSI जाने के बाद यहां पर यह क्या कर देता है, तो आपके जो mobile session है, उसको BG या active denote कर देता है, तो MSC से request जाती है, EIR को equipment identity register पता है, एक database है, जो request for list check करता है, यहां पर EIR तीन list maintain करता है, एक होता है white list, second होता है grey list and third होता है black list, कि अगर white list में है, then only क्या होगा, EIR से आ जाए, यह वाला जो है, mobile session यह white list के अंदर आ रहा है, फिर हमें next operation क्या करें, MSC को मिल गया है, MSC को पता चल गया कि यह proper white list वाला है, then only हम क्या करते है, आगे call को establish करते हैं, तो क्या होता है, वहाँ पर ही, मतलब, उसको हम hold कर लेते हैं, या तो interrupt कर लेते हैं, तो call interrupt हो जाता है, फिर आगे कारते हैं हम игр मिन पता है आपके अपके मूबाइल होता है जैसे आपके कंडल करता हैं ऐसे क होता होता है आपके सीम के अंदर होता है यहाँ पता होगा आपके iMSI भी सिमन के साथ होता है तो यहाँ पर की आपका सब्सक्राइब होता है तो हम होगो हो रिक्वेस्ट करतेज़ है तो यहाँ पर आपने जो की भेज़ा है और झेंटर के साथ की था वह दोनों क्रॉस जब जाता है कि इसका अथेंटिकेशन भी हो चुका है तो यहां पर यहां पर यह रहें तो अभी क्या करेगा अभी मतलब जिसको हमें करना था जो हमारा टेलीफोन हो या तो कोई दूसरा मोबाल सेशन हो यहां पर मोबाल स्विचिंग सेंटर को भेजेगा फिर यहां पर क्या होगा यह आपका विलर तक जाएगा तो यहां पर रिक्वेस सर्विस एलिजिबल्टी कि यहां पर कर रहा है कि एलिजिबल है या नहीं मसी यह डिसाइड करता है यूजिंग वी एलर ओके मतलब आपने कॉल्सा सर्विस के लिए रिक्वेस करें उसके लिए सब्सक्राइब करता है तो अब आपको क्या करना पड़ेगा आपने साथ जो स्टांडलोन इडिकेट कंट्रोल चैनल उसको आपको रिलेज कर देना पड़ेगा क्योंकि सिग्नलिंगा काम हो गया पूरा आपको अभी ट्राफिक चैनल मिल चुका है जो वॉइस चैनल के लि क्या होगा तो दूसरे कॉल एस्टेबलाइस्मेंट में हेलफुल रहेगा यह बहुत ही स्कार्स होता है तो यहां पर हमने देखा कि कैसे आपको ट्राफिक चैनल क्या हो गया लोकेट हो गया तो स्ट्वेंट्स यह था पहले तीन स्टेप का हमने आपको यह जूम आउट कर यहां तो देखा कि कैसे हो रहा है कि तो तो मिल रहा है भी स्ट्वियव का उसको उस की तो कैसे कर रहे हो यह पिर फिर यहुद्ट में बइस से मैने मृष्प एभटी चैकिंग कि यह अंधा ट्रीख के मदद से क्या दे दिया लोग छाते हैं अब क्या करेंगे हम उसके मदद से हम लोग क्या करेंगे करेंगे को चैनल के तरफ हम और उसको ढूंडेंगे में ना तो यहां पर इंपोडेंट कोशी ना आता है तो जी एमसी क्या होता है गेटवे मुबाइल स्विचिंग सेंटर होता है मतलब यह क्या करता है किस पर पॉच के लिए तो एक ब्रीज बनाता है हमारा कॉल अभी हम लोग एक मुबाइल नेटवर्क से कर रहे हैं जब भी हमें आ सब्सक्राइब तो बीच में से अगेन आएगा क्योंकि अधर नेटवर्क के साथ जब भी हमें मुबाइल नेटवर्क करवाना हो राउट करना को वहां पर जी एमसी की जरूरत आती है वह एक ब्रीज का काम करता है दोनों के बीच में ठीक है तो स्टेप नमर फॉर आप य सब्सक्राइब निज चला गया तो सेप नुमेर फाइच्ञे को सब्सक्राइब सब्सक्राइबर मतलब जिसको हमने लोकल एक्षेंज को सर्च करेगा तो अभी इसको कॉल जो हमने करना चालू कर देते तो आइपको यह पूरा एजी एंड लगा होगा पूरा प्रोसेस मैंने आपको यह 123 स्टेप देखा था हमने उसको जुमाउट करके आपको डेफ्थ में बता है तो यह बहुत इंपोरेंट है हमारे GSM call-outing I hope students आपको सभी को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा आप हमारे इंडिया को knowledgeable इंडिया बनाएं और ये सारा जो content है ये जो वीडियो है आप अपने सारे जितने भी friends से आपके ये subject जो भी पढ़ रहें उनके साथ share कीजे और इस वीडियो को धेर सारा प्यार दीजे लाइक कीजे कमेंट कीजे एंड ऐसे ही और आगे वीडियो देखने के लिए आपका सुक्रिया